Hey guys, welcome to your own YouTube channel EduLogical, one destination for all information. तो गाइज आज हम स्टार्ट करने वाले हैं फाइनली क्लास टेंथ का SST की सीरीज़, Term-2 एग्जामिनेशन की स्पेशल सीरीज़ गाइज हम यहाँ पर स्टार्ट करने वाले हैं। और हमारा सबसे पहला जो चैप्टर है वो है गाइज nationalism in India. और गाइज इस चैप्टर को हम जस्ट इसी वीडियो में कवर कर लेंगे बहुत ही ईजी वे में और बहुत ही आसानी से। तो गाइस अगर आपको ये चैप्टर अच्छे से समझना है ए से लेके जेड तक, तो आप बिल्कुल सही जगह पे आए हैं, क्योंकि यहाँ पर हम आपको इजी लैंग्वेज में और बेस्ट तरीके से इस चैप्टर को समझाने वाले हैं। और गाइस इसके बाद से हम यहाँ पर लगातार आने वाले जितने भी Term-2 सिलेबस के चैप्टर्स हैं SST के खास करके, वो सब हम यहाँ पर अपलोड करने वाले हैं। तो इसीलिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो गाइस चलिए बिना टाइम वेस्ट करे हम यहाँ पर शुरू करते हैं अपना चैप्टर nationalism in India. लेकिन गाइस यहाँ पर चैप्टर शुरू करने से पहले मेरी हमेशा से आदत है कि यहाँ पर चैप्टर का मतलब और चैप्टर का कॉन्टेक्स्ट समझाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि यहाँ पर अगर हम चैप्टर का इंट्रोडक्शन शुरू कर देंगे और अगर आपको यहाँ पर चैप्टर का मतलब नहीं समझ में आएगा और ख़ास करके लिटरल मीनिंग क्या है, उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, तो गाइज यहाँ पर हम कह सकते हैं कि तरीके से जो आपका बेसिक है उस चैप्टर को लेकर, या आप मैं कहूँ उस चैप्टर का जो रूट है, जो जड़ है, वही आपको यहाँ पर समझ में नहीं आ पाएगी। तो गाइज कहने का मतलब ये है कि इस चैप्टर का नाम है nationalism in India. तो अगर हम यहाँ पर सवाल पूछें कि भाई ये नेशनलिज्म का आखिर मतलब क्या होता है, तो ज़्यादातर कुछ स्टूडेंट यहाँ पे बोलेंगे कि भाई नेशनलिज्म का मतलब होता है अपने देश से प्यार करना, कुछ लोग ये बोलेंगे कि देशभक्ति, कुछ लोग बोलेंगे राष्ट्रवाद। तो गाइस अगर मैं यहाँ पर बात करूँ इसके लिटरल मीनिंग की, तो इसको हिंदी में अगर ट्रांसलेट करेंगे तो इसका हो जाएगा मतलब राष्ट्रवाद। ठीक है, अब यहाँ पर राष्ट्रवाद का मतलब होता है कि मान लीजिए एक ग्रुप ऑफ पीपल है, उसमें डिफरेंट कल्चर्स के लोग हैं, डिफरेंट रेसेस के लोग हैं, डिफरेंट रिलीजियन के लोग रहते हैं, और उन सब का एक डिज़ायर है, पूरा का पूरा वो ग्रुप बनाते हैं और उन सब का एक डिज़ायर है, हमें यहाँ पर अपना खुद का एक इंडिपेंडेंट सोवरेन स्टेट बनाना है, नेशन बनाना है। तो उसी डिज़ायर को गाइज यहाँ पर कहा जाता है नेशनलिज्म। अब यहाँ पर आप सबके माइंड में एक सवाल आ रहा होगा और वो उसका जवाब देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं आ रहा तो आना चाहिए गाइज। वो ये है कि यहाँ पर कभी-कभी क्या होता है कि नेशनलिज्म और पेट्रियोटिज्म यानी कि देशभक्ति, यानी राष्ट्रवाद और देशभक्ति में कभी-कभी हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है आखिर। तो देखिए पेट्रियोटिज्म का मतलब तो सिंपली हो गया कि आप अपने देश से प्यार करते हैं, देश से जितनी भी जुड़ी वैल्यूज़ हैं, उनसे जुड़ी जितनी भी चीज़ें हैं, उन सबसे आप जो है मोहब्बत करते हैं, प्यार का इजहार करते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ नेशनलिज्म की बात करें तो नेशनलिज्म एक तरीके से एक आइडिया है और ये खास करके एक मूवमेंट है, जो कि हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो एक ये मूवमेंट ही माना जाएगा और वही आज हम कवर करने वाले हैं।
लेकिन अगर इसका लिटरल मीनिंग देखा जाए तो हम कह सकते हैं कि ये जो है यहाँ पर इंडिपेंडेंट और सोवरेनिटी की बात होती है, जहाँ पर अलग-अलग टाइप के लोग रहते हैं जो कि सिर्फ एक ही कॉमन चीज़ के लिए जो है इंडिपेंडेंट और सोवरेनिटी के लिए, उसी के लिए यहाँ पर जो है अपना डिज़ायर का इजहार करते हैं। वहीं दूसरी तरफ जो पैट्रियोटिज्म है वो यहाँ पर इंडिपेंडेंट और सोवरेनिटी की बात नहीं करता, वो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर अपने देश से मोहब्बत करने की बात करता है, प्रेम करने की बात करता है, जिसको हम आम भाषा में देश प्रेम भी कहते हैं। तो मुझे उम्मीद है गाइस कि यहाँ पर आपको जो नेशनलिज्म है उसका अच्छे से मतलब समझ में आ गया होगा। अब गाइस अगर मैं बात करूँ कि यहाँ इस चैप्टर में हम बात करने वाले हैं nationalism in India, यानी इंडिया में नेशनलिज्म कैसे आया। उससे पहले गाइस आप सबको पता है कि यहाँ पर यूरोपियन नेशंस में भी इस टाइम पीरियड से पहले, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से पहले यूरोपियन नेशंस में भी यहाँ पर नेशनलिज्म एक मूवमेंट के तौर पर उभर कर सामने आया था, जिसको हम यहाँ पर मॉडर्न नेशनलिज्म भी कहते हैं। तो मॉडर्न नेशनलिज्म जब आया था यूरोप में, जिसकी वजह से बहुत सारे नेशन स्टेट्स का फॉर्मेशन हुआ था। और नेशनलिज्म की एक सबसे बड़ा फीचर, सबसे बड़ी खास बात यह है कि यहाँ पर एक सेंस ऑफ बिलोंगिंग आ जाती है, यानी एक तरीके से लोगों का जब कॉमन टारगेट रहता है, कॉमन एम्बिशन रहता है, तो एक साथ रहने की जो यूनिटी है वो बढ़ जाती है। उसी के साथ साथ यहाँ पर नए सिंबल्स, नए आइकन्स भी आते हैं, न्यू सॉन्ग्स भी आते हैं, और इसी तरीके से जो यहाँ पर उस कम्युनिटी की, यानी उस नेशन की, उस ग्रुप की एक बाउंड्री भी ड्रॉ की जाती है या बाउंड्री भी रीडिफाइन होती है। जैसे कि हमने देखा इंडिया और पाकिस्तान जब पार्टीशन हुआ तो इंडियन जो लोग थे उन्होंने अपनी यहाँ पर बाउंड्री रीडिफाइन करी, पाकिस्तान ने अपनी रीडिफाइन करी, अगर हम पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो। तो इसके हिसाब से हम कह सकते हैं कि भाई यहाँ पर जो नेशनलिज्म है यूरोपियन नेशन में इससे पहले आया था, और देन उसके बाद इंडिया में आप सबको पता है इंडिया में और बहुत सारे साउथ एशियन कंट्रीज जैसे कि वियतनाम और बाकी साउथ एशियन कंट्रीज में जो कि पहले कॉलोनीज थी। अब कॉलोनीज क्या होता है? तो कॉलोनीज का मतलब होता है जब यहाँ पर, जब कोई यहाँ पर बाहर के ग्रुप जो है दूसरी कंट्री पर आक्रमण करते हैं और उस पर जो है रूल करना स्टार्ट करते हैं। मिसाल के तौर पर मान लीजिए वियतनाम का या फिर ले लीजिए इंडिया का। इंडिया में ब्रिटिशर्स आए और यहाँ पर ब्रिटिशर्स ने लगभग 100 साल तक रूल किया। तो इसके हिसाब से देखा जाए तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर ब्रिटिशर्स ने इंडिया को अपनी कॉलोनी बना के रखा हुआ था 100 सालों तक, तो इसी को कहते हैं कॉलोनी। और हम कभी-कभी हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से एक कॉलोनियल इंडिया का भी नाम लेते हैं 1947 से पहले। तो गाइज यहाँ पर जो ग्रोथ थी मॉडर्न नेशनलिज्म की वो इंटीमेटली कनेक्टेड है इन्हीं सारे एंटी कॉलोनियल मूवमेंट से। जी हाँ गाइज, इसीलिए इसको मॉडर्न नेशनलिज्म कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर जो एंटी कॉलोनियल मूवमेंट्स आए थे और खास करके ये जो आए थे ये आपके ट्वेंटियथ सेंचुरी में आए थे। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर एंटी कॉलोनियल का मतलब क्या है कि जो लोग वहाँ नेटिव लोग रह रहे हैं उनके ऊपर जो अत्याचार हो रहा है, जो भी रूलर उनके ऊपर रूल कर रहा है। तो गाइज यहाँ पे जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था 1914 से लेकर चला था जो कि 1918 तक, यानी लगभग 4 सालों तक। तो यहाँ पर जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ तो जिसकी वजह से डिफेंस एक्सपेंडिचर बहुत ज़्यादा लगा, खास करके ब्रिटिशर्स का, क्योंकि इसमें ब्रिटिशर्स का काफ़ी घाटा भी हुआ था।
तो डिफेंस एक्सपेंडिचर यानी कि डिफेंस के ऊपर खर्चा बहुत ज़्यादा लगा था। तो उस वक्त में क्या हुआ कि अब यहाँ पर चाहिए था इनको फाइनेंस यानी कि पैसा। अब पैसे के लिए इन्होंने क्या किया, पैसे के लिए इन्होंने वॉर लोन्स वगैरह लिए और उसी के साथ साथ जो दूसरा तरीका था इनका वो ये था कि जितने भी इनके कॉलोनियल स्टेट थे, खास करके इंडिया नहीं और भी कॉलोनियल स्टेट थे ब्रिटिशर्स के उस टाइम पे, तो उन सब जगह यहाँ पर इन्होंने क्या कर दिया, टैक्सेस इंक्रीज करना स्टार्ट कर दिया, बढ़ाना स्टार्ट कर दिया। इसी के साथ साथ जो तीसरा पैतरा आजमाया वो ये कि यहाँ पर इन्होंने कस्टम ड्यूटीज वगैरह बढ़ा दिया। फिर उसके बाद जो है नए नए इनकम टैक्स इंट्रोड्यूस किया ताकि यहाँ पर एक्स्ट्रा रेवेन्यू कमाया जा सके, जिससे ये जो इन्होंने खर्चा किया है डिफेंस एक्सपेंडिचर पे इसको ये कवर कर सकें। अब यहाँ पर इसी के साथ साथ अब वॉर का जब समय चल रहा था, यानी ये जो इस टाइम का जो पीरियड था, उसमें यहाँ पर जो आइटम्स बिकते थे उन सब का प्राइस बहुत ही महंगा होता था। और ऐसा बताया जाता है कि 1913 से लेकर 1918 के बीच में जो प्राइसेस थे वो लगभग यहाँ पर डबल हो चुके थे। और जो आम जनता थी, यानी जो आम लोग थे, जो गरीब लोग थे, जो आम जनता थी, वो सबसे ज़्यादा इस चीज़ से सफ़र कर रही थी। क्योंकि आप सबको पता है आज भी, या अगर आप उस टाइम पे भी अंदाज़ा लगाएंगे तो आप सबको पता है जो ज़्यादातर कॉमन लोग होते हैं, आम जनता होती है, खास करके जो पुअर पीपल होते हैं, वो लोग डेली वेज के ऊपर यहाँ पे अपना लाइवलीहुड बिताते हैं, अपनी ज़िंदगी बसर करते हैं। तो अगर देखा जाए तो यहाँ पर अगर वो छोटी-छोटी चीज़ें जो अगर वो महंगी हो जाएंगी, लगभग डबल हो जाएगा उनका प्राइस, तो यहाँ पर खास करके कॉमन पीपल को ही ज़्यादा फर्क पड़ेगा। और आप सबको पता है उस वक्त में यहाँ पर मैक्सिमम जो पॉवर्टी थी वो उस टाइम पे रही होगी, क्योंकि जाहिर सी बात है ब्रिटिशर्स ने बहुत सारे प्रीशियस मेटल्स, बहुत सारी प्रीशियस चीज़ें इंडिया से यहाँ पर अपने देश में गलत तरीके से पहुंचाई थी। तो इसी के साथ साथ गाइज यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर वर्ल्ड वॉर जब चल रहा था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, तो उस वक्त में यहाँ पर रूरल पीपल को यानी गांव में रहने वाले लोगों को ज़बरदस्ती आर्मी में रिक्रूट किया जाता था, यानी कि उनको यहाँ पर ज़बरदस्ती भर्ती करवाया जाता था। और इसी की वजह से ये भी एक वन ऑफ द रीज़न है जिसकी वजह से लोगों में एंगर हुआ, यानी गुस्सा आया। अब जाहिर सी बात है जब यहाँ पर एक व्यक्ति अगर किसी और चीज़ में टैलेंटेड है, किसी और चीज़ में माहिर है, किसी और चीज़ में स्किल्ड है, तो ये एक तरीके से ऐसा बताया जाता था। आप भी यहाँ पर सुनेंगे, आप जब अपनी दादी से या दादा से या नानी से या नाना से पूछेंगे कि उस टाइम पे, अगर उस टाइम पे वो रहे होंगे तो वो आपको अच्छे से बताएंगे कि किस तरीके से लोग यहाँ पर भागते थे जब जो है ब्रिटिशर्स आते थे, यानी फिरंगी आते थे यहाँ पर रिक्रूट करवाने, यानी ज़बरदस्ती आर्मी में भर्ती करवाने। इसी के साथ साथ गाइज इसके अलावा यहाँ पर बहुत ज़्यादा एग्रीकल्चर प्रॉब्लम हुआ था। यहाँ पर जो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है उसका बहुत बुरा इफेक्ट पड़ा था, एक नेगेटिव इफेक्ट पड़ा था, जिसकी वजह से यहाँ पर एक अक्यूट शॉर्टेज पड़ गया था फूड का।
और दैट्स वाई यहाँ पर उसी के बाद एक इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक भी आया था जिसने प्रॉब्लम को और ज़्यादा बद से बदतर बना दिया। अब यहाँ पर गाइस जो ये वर्ड है एपिडेमिक, आपने सुना होगा अभी हाल ही में हमारे देश में और पूरे वर्ल्ड में हालांकि कोविड के केसेस चल रहे हैं जिसको हम पेंडेमिक के नाम से पुकारते हैं। तो पेंडेमिक एक तरीके से हम कह सकते हैं बहुत बड़ी महामारी, और उससे सेकंड स्टेज वाली यानी उससे कम, पेंडेमिक से छोटी, उसको कहते हैं हम एपिडेमिक। तो वो क्या हो गया हमारी उससे सेकंड स्टेज, यानी ये भी एक तरीके से महामारी हम कह सकते हैं। अब यहाँ पर उसके बाद गाइस 1921 में जब सेंसस कराया गया तो उसमें पता ये चला कि 12 से 13 मिलियन पीपल लोग मर गए हैं क्योंकि फेमाइंस और एपिडेमिक की वजह से। ठीक है गाइस, 12 से 13 मिलियन, अगर आप इसे अंदाज़ा लगाएंगे हमारे इंडियन काउंट में यानी हमारे देसी, अ, गिनती में, तो आपको ये लगभग 1.2 करोड़ से लेके 1.3 करोड़ तक अप्रोक्सीमेटली। फिर उसके बाद आप सबको पता है गाइस कि यहाँ पर 1919 के बाद जब यहाँ पर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई थी तो उसकी वजह से एक नई इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सिचुएशन पूरे वर्ल्ड में क्रिएट हो गई थी। अब लोग ये सोच रहे थे कि ठीक है भाई ये वर्ल्ड वॉर हो जाएगी तो यहाँ पर जो हमारे अच्छे दिन हैं यानी कि जो हमारा जो सारी की सारी प्रॉब्लम्स हैं वो सब सॉर्ट आउट हो जाएंगी और आराम से हम अपनी पहले जो खुशहाल वाली ज़िंदगी है वो अच्छे से बसर करेंगे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। रादर देन लोगों को और ज़्यादा सफ़र करना पड़ा अलग-अलग रीजंस की वजह से और जो भी नेगेटिव इफेक्ट आए थे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की उसकी वजह से। और ख़ास करके अगर हम बात करें यहाँ पर हमारे लोगों के बारे में यानी पीपल ऑफ इंडिया के बारे में, तो अब यहाँ पर इन सारी की सारी नेगेटिव इफेक्ट की वजह से और इसी के साथ साथ इतनी ज़्यादा पावर्टी की वजह से यहाँ पर हर बंदा चाह रहा था कि इन फिरंगियों को भगाया जाए, ये जो ब्रिटिश कॉलोनियल गवर्नमेंट है इसको जड़ से उखाड़ के फेंक दिया जाए। तो उस टाइम यहाँ पर एंट्री हुई गाइज महात्मा गांधी की। तो महात्मा गांधी एक तरीके से उस वक्त में बहुत बड़े इंडिपेंडेंट मूवमेंट के लीडर बन के उभरे along with many other leaders also, जिससे गाइज यहाँ पर जो इंडिपेंडेंस का मूवमेंट है वो और ज़्यादा इंटेंसिफाई हुआ और धीरे-धीरे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में इसको लेकर अवेयरनेस भी फैलने लगी। और देन गाइज आप सबको पता है 1919 में एक और जो है एक तरीके से हम कह सकते हैं इसको काला कानून भी कहा जाता है और जिसका नाम है रॉलेट एक्ट। 1919 में ब्रिटिशर्स के द्वारा रॉलेट एक्ट भी लाया गया। अब ये रॉलेट एक्ट क्या था तो इस चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। तो गाइज यहाँ पर जो रॉलेट एक्ट था ये पास किया गया था इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के द्वारा 1919 में, और जो इंडियन मेंबर्स थे उन लोगों ने बिल्कुल भी इसको सपोर्ट नहीं किया। That's why it is called black law, but it was pass nevertheless because आपको पता है कि मेजोरिटी ब्रिटिशर्स की थी और रूल ब्रिटिशर्स का था उस टाइम पे। तो यहाँ पर रॉलेट एक्ट ने क्या किया, ब्रिटिश गवर्नमेंट को इनॉर्मस पावर दे दी कि यहाँ पर वो किसी भी पॉलिटिकल एक्टिविटीज को रिप्रेस कर सकते हैं। यानी कोई भी अगर यहाँ पर धरना दे रहा है, अपनी आवाज़, अपनी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का एक्सरसाइज कर रहा है, उसका इजहार कर रहा है, तो उसको भी यहाँ पर आसानी से ये रिप्रेस कर सकते हैं। और यहाँ पर जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स आएंगे उन सबको आसानी से ये कैद कर सकते हैं without trial for 2 year. Without trial का मतलब ये है गाइस कि यहाँ पर आप कोई भी बेल नहीं ले सकते, यहाँ पर आप जो है कोर्ट वगैरह में नहीं जा सकते, 2 साल आपको जेल में रहना ही रहना पड़ेगा एट दैट टाइम। तो गाइस ये जो है काला कानून था। अब हुआ क्या गाइस कि यहाँ पर 6 अप्रैल 1919 को इसके पास होने के बाद रॉलेट एक्ट के गांधी जी ने एक नेशन वाइड सत्याग्रह चलाया इस प्रपोज्ड रॉलेट एक्ट के खिलाफ। और यहाँ पर ये जो स्ट्राइक थी वो 6 अप्रैल को ली गई, जिसकी वजह से यहाँ पर बहुत ह्यूज रिस्पॉन्स, एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला। उसके बाद क्या हुआ कि बहुत सारे लोग यहाँ पर इसके सपोर्ट में आए इस एजिटेशन के। वेरियस सिटीज में शॉप्स जो है यहाँ पर शट डाउन कर दी गई थी, दुकानें वगैरह, वर्कर्स जो थे रेलवे के वो सब यहाँ पर स्ट्राइक पे चले गए थे, हड़ताल पे चले गए थे। और फिर उसके बाद ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन ने डिसाइड किया कि भाई इतनी सारी प्रॉब्लम्स आ गई हैं तो अभी तो यहाँ पर ये प्रपोज्ड ही है, हालांकि हमने अच्छे से पास भी नहीं किया इसे ग्राउंड लेवल पर। तो उन्होंने क्या किया कि यहाँ पर सारे के सारे नेशनलिस्ट के ऊपर लाठीचार्ज करना और कई सारे लोकल लीडर्स को अरेस्ट भी कर लिया, ठीक है गाइस। और फिर उसके बाद यहाँ पर महात्मा गांधी को भी दिल्ली में एंटर करने से रोक दिया गया। तो गाइस ये तो बात थी यहाँ पर रॉलेट एक्ट के बारे में। अभी यहाँ पर रॉलेट एक्ट जब हम पढ़ रहे थे, यानी जब हम रॉलेट एक्ट का देख रहे थे कि रॉलेट एक्ट क्या था, तो उसमें हमने ये देखा कि यहाँ पर सत्याग्रह स्टार्ट हुआ, जो कि महात्मा गांधी ने एक नेशन वाइड सत्याग्रह या फिर हम कह सकते हैं एक नेशन वाइड एजिटेशन स्टार्ट किया था। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि गाइज यहाँ पर महात्मा गांधी की ऐसे कैसे एंट्री हो गई, कुछ बैकग्राउंड भी होगा कि कब आए थे यहाँ पर महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से, क्योंकि साउथ अफ्रीका में आप सबको पता है कि महात्मा गांधी ने अपार्थाइड के खिलाफ यहाँ पर मूवमेंट खड़ा किया, जो कि काफी सक्सेसफुल भी माना गया। तो गाइज यहाँ पर बताते चले आपको कि महात्मा गांधी जो है उनकी एंट्री हुई यहाँ पर जनवरी 1915 में, और उनकी आप सबको पता है एक हीरोइक फाइट यानी बहुत तगड़ी फाइट उन्होंने इंडियंस के लिए भी यहाँ पर लड़ी थी साउथ अफ्रीका में, और खास करके इंडियंस के अलावा और भी बहुत सारे ब्लैक्स थे जिनके खिलाफ यहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन होता था, उसके खिलाफ भी यहाँ पर लड़ाई लड़ी थी। अब यहाँ पर सब लोगों को पता था कि साउथ अफ्रीका में गांधी जी ने इतने बड़े मूवमेंट को लीड किया है सक्सेसफुली। और गाइस जो यहाँ पर सत्याग्रह है वो सिर्फ इंडिया में नहीं बल्कि साउथ अफ्रीका में सबसे पहले गांधी जी के द्वारा किया गया था। तो गाइस अगर यहाँ पर आपके एग्जाम में ये पूछा जाता है कि बताइए सबसे पहले जो सत्याग्रह है महात्मा गांधी के द्वारा वो कहाँ शुरू किया गया, तो आपको ये जवाब नहीं देना है कि रॉलेट एक्ट के खिलाफ शुरू किया गया 1919 में, नहीं, आपको साउथ अफ्रीका का बताना है। अनटिल एंड अनलेस अगर ये ना कहा जाए कि बताइए सत्याग्रह इंडिया में कब स्टार्ट किया गया, तब आपको यहाँ पर बताना है कि रॉलेट एक्ट के टाइम पे स्टार्ट किया गया 1919 में।
अगर मेंशन नहीं किया गया तो आपको साउथ अफ्रीका ही आंसर देना है, ये चीज याद रखिएगा। अगर हम गाइस बात करें तो आप सबको पता है कि सत्याग्रह ने बहुत अच्छा रिजल्ट यहाँ पर शो किया था, जिससे काफी ज्यादा कामयाबी हासिल हुई थी महात्मा गांधी को। अब यहाँ पर जो आइडिया है सत्याग्रह का, उसमें ऐसा था क्या? तो उसमें गाइस यहाँ पर था power of truth and the need to search for truth. ठीक है गाइस, तो 1916 में गांधी जी यहाँ पर चंपारण गए। जब उनकी एंट्री हुई 1915 में, उन्होंने देखा क्या-क्या सिचुएशन है। तो यहाँ पर कई सारे लोगों ने इनवाइट किया गांधी जी को कि आप जो इतने बड़े लीडर हैं, आपने साउथ अफ्रीका में सक्सेसफुल मूवमेंट चलाया है जिसने बहुत अच्छा रिजल्ट भी दिया है, तो आप यहाँ पर बिहार में आइए, क्योंकि बिहार में काफी ज्यादा लोगों को प्रॉब्लम हो रही थी। तो गाइज यहाँ पर 1916 में गांधी जी ने चंपारण, जो कि बिहार में है, वहां पर ट्रेवल किया ताकि जो पीजेंट्स की स्ट्रगल है उसको कामयाबी दिला सकें against the oppressive plantation system. ठीक है गाइज, तो यहाँ पर जो रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए गए थे जिसकी वजह से पीजेंट्स को काफी ज्यादा दिक्कत हो रही थी ब्रिटिशर्स के द्वारा, उस ऑपरेसिव रूल्स, तानाशाही रूल्स के खिलाफ यहाँ पर लड़ाई लड़ने के लिए गांधी जी को बुलाया गया था 1916 में। तो गाइज यहाँ पर अगर हम बात करें कि वो प्लांटेशन सिस्टम क्या था, उनमें कौन-कौन से रूल्स थे, तो गाइज मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर हुआ क्या था चंपारण में कि जो प्लांटेशन वर्कर्स थे उनको यहाँ पर यह परमिशन नहीं थी कि वो जो अपना टी गार्डन है उसको बिना परमिशन के छोड़ सके। ठीक है गाइस, पहली चीज तो ये हो गई। और as per the Indian emigration act जो लाया गया था 1859 में, इसमें बताया गया कि when the news of non cooperation movement spread to the plantation, many workers began to defy the authorities. ठीक है गाइस, तो यहाँ पर पहली चीज तो ये हो गई कि जो इंडियन एमिग्रेशन एक्ट लाया गया उसके अनुसार आप अपना जो है टी जो, जो टी गार्डन्स में काम करने वाले पीजेंट्स हैं वो अपना टी गार्डन नहीं छोड़ सकते। दूसरी चीज ये थी कि जब यहाँ पर, जब यहाँ पर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट फैल, फैलना शुरू हुआ तो क्या हुआ कि कई सारे वर्कर जो थे उन्होंने अथॉरिटीज यहाँ पर डिफाइन कर, डिफाई करना शुरू कर दी। यानी यहाँ पर अब उनमें जो है एक तरीके से उनको लगा कि अब हमारे पास एक लीडरशिप आ गई है, अब हम यहाँ पर इस ऑपरेसिव रूल के खिलाफ आवाज उठा सकते हैं। तो उन्होंने क्या किया कि अपने जो है प्लांटेशंस वगैरह छोड़ दिए और जो है वो अपने घर की तरफ लौट गए। लेकिन गाइज यहाँ पर जब वो अपने घर की तरफ जा रहे थे तो उनको रास्ते में परेशानी आई, क्योंकि आप सबको पता है कि इसी टाइम पे रेलवे और स्टीमर्स की स्ट्राइक भी चल रही थी, हड़ताल भी चल रही थी। और उसी के साथ साथ उसी बीच में गाइज वो जो लोग थे जो यहाँ पर छोड़ के जा रहे थे अपने टी गार्डन्स वगैरह को, तो यहाँ पर पुलिस ने उनको क्या किया, पकड़ लिया और उनको बहुत बुरी तरीके से मारा। अब यहाँ पर जो गाइज मेथड था सत्याग्रह का वो पूरी तरीके से बेस्ड था किस आइडिया पर, that if someone is fighting for a true cause there is no need to use any physical force to fight the oppressor. यानी जो सत्याग्रह का आइडिया था वो ये था कि भाई अगर कोई यहाँ पर सच्चाई के लिए, हक के लिए लड़ रहा है तो यहाँ पर उसको किसी भी फिजिकल फोर्स की जरूरत नहीं है ऑपरेसर से फाइट करने के लिए। ये गाइज यहाँ पर सत्याग्रह का आइडिया था। और गांधी जी का ऐसा बिलीव था कि यहाँ पर जो सत्याग्रह हैं, जो सत्याग्रही हैं, यानी जो सत्याग्रह को सपोर्ट करते हैं, वो यहाँ पर किसी भी बैटल को जीत सकते हैं नॉन वायलेंस के through, that is without being aggressive और रिवेंजफुल। अब यहाँ पर गाइस कई सारे कुछ अर्ली सत्याग्रह मूवमेंट्स ऑर्गेनाइज किए गए थे गांधी जी के द्वारा। तो पहला तो हमने आपको बताया था कि यहाँ पर जो 1916 में चंपारण में बुलाया गया था गांधी जी को, तो वहां पर गांधी जी ने पीजेंट्स मूवमेंट, जो कि यहाँ पर one of the first early satyagraha movement माना जाता है, तो गाइज ये स्टार्ट हुआ था आपका 1916 में। फिर उसके बाद जो दूसरा मूवमेंट हुआ था वो तो गाइज यहाँ पर पीजेंट्स का मूवमेंट जो कि खेड़ा डिस्ट्रिक्ट में हुआ था गुजरात के। फिर उसके बाद गाइज यहाँ पर जो तीसरा मूवमेंट हुआ था वो था गाइज यहाँ पर मिल वर्कर्स का मूवमेंट जो कि अहमदाबाद में हुआ था 1918 में। अब उसके बाद इन जब तीनों सत्याग्रह मूवमेंट्स में कुछ ना कुछ सफलता हासिल हुई, उसके बाद क्या हुआ कि महात्मा गांधी ने डिसाइड किया कि अब यहाँ पे हमें एक नेशन वाइड सत्याग्रह लॉन्च करने की जरूरत है। फिर उसके बाद गाइस क्या हुआ कि यहाँ पर रैलीज वगैरह ऑर्गेनाइज की गई अलग-अलग सिटीज में, वर्कर्स वगैरह हड़ताल पे चले गए, जो है शॉप्स वगैरह क्लोज डाउन कर दी गई। देन उसके बाद हम दोबारा वहीं पे आ गए, जो रौलट एक्ट मैंने आपको बताया 1919 में, मैं वहीं पे वापस आ गया हूँ। बस वो जो बीच का हमने स्लाइड जो दो थी वो ये समझाने के लिए था कि बैकग्राउंड इसका क्या था। तो अब आइए वापस रौलट एक्ट की तरफ। आप सबको पता है कि 1919 में ये जो है रौलट एक्ट लाया गया और देन उसके खिलाफ यहाँ पर लोग इकट्ठा हुए थे जलियांवाला बाग में, जो कि अमृतसर में मौजूद है। अब आप सबको पता है जलियांवाला बाग कांड के बारे में, जो कि आपने इससे पहले फिल्म्स वगैरह या शॉर्ट मूवीज वगैरह इसके ऊपर जरूर देखी होंगी। तो गाइज हुआ कुछ ऐसा कि यहाँ पर 10 अप्रैल 1919 को जब यहाँ पर नेशन वाइड सत्याग्रह मूवमेंट चल रहा था, अमृतसर में क्या हुआ कि पुलिस ने सडनली एक पीसफुल प्रोसेशन जो चल रहा था, यानी लोग यहाँ पर पीसफुली इकट्ठा हुए थे, उसके ऊपर गाइज पुलिस ने अंधाधुंध फायरिंग स्टार्ट कर दी। इसके रिजल्ट में क्या हुआ कि कई सारे गवर्नमेंट एस्टेब्लिशमेंट्स के ऊपर अटैक होना शुरू हो गए, मार्शल लॉ इंपोज कर दिया गया अमृतसर में। एंड देन उसके बाद जो पूरा का पूरा कमांड था अमृतसर का वो दे दिया गया जनरल डायर के हाथ में। अब यहाँ पर जो इनफेमस यानी कि शॉकिंग जलियांवाला बाग कांड हुआ था, मसाक्रे हुआ था, वो 13 अप्रैल को हुआ, आप सबको पता है। अब उसी दिन यहाँ पे जो है जलियांवाला बाग कांड के नाम से हर साल 13 अप्रैल को याद किया जाता है। इस दिन क्या थी, इस दिन बैसाखी भी था, जहां पर बैसाखी को सेलिब्रेट कर रहे थे लोग पंजाब में। कई सारे जो है भीड़ इकट्ठा हुई थी विलेजर्स की पार्टिसिपेट करने, एक फेयर हुआ था जलियांवाला बाग में। अब यहाँ पर कोई इस मोटिव के साथ नहीं आया कि हमें प्रोटेस्ट करना है या हमें जो है उनके खिलाफ नारेबाजी करनी है। बैसाखी का त्योहार था, जो भी हुआ था 10 अप्रैल को, 10 अप्रैल को हुआ था। अब 13 अप्रैल को यहाँ पर लोग जलियांवाला बाग में इकट्ठा हुए थे ताकि बैसाखी को सेलिब्रेट कर सकें। हुआ क्या कि यहाँ पर चारों तरफ से जो भी नैरो एंट्री पॉइंट्स थे, यानी जो दरवाजे थे, वो सारे के सारे दरवाजे क्लोज कर दिए गए। जनरल डायर ने जो एग्जिट पॉइंट्स थे उन सबको यहाँ पर ब्लॉक कर दिया और अंधाधुंध यहाँ पर फायरिंग स्टार्ट कर दी क्राउड के ऊपर।
और इसी दुर्घटना में गाइस यहाँ पर 100 से ज़्यादा लोग तकरीबन शहीद हुए थे उस इंसिडेंट में। और इसके रिजल्ट में पूरे नॉर्थ इंडियन के टाउन्स में बहुत ज़्यादा वायलेंट रिएक्शन पब्लिक का देखने को मिला। तो गाइज यहाँ पर गवर्नमेंट ने भी अपना जो है असली रूप दिखाना शुरू कर दिया ब्रिटिश गवर्नमेंट ने। और हुआ क्या कि यहाँ पर जो सारी चीज़ें थी वो हाईली वायलेंट हो गई, यानी बहुत ज़्यादा वायलेंट हो गई, दंगे फसाद जो है ये सारे इंसिडेंट बहुत ज़्यादा बढ़ने लगे। फिर हुआ क्या कि महात्मा गांधी ने जो उनका मूवमेंट था उसको कॉल ऑफ कर दिया, क्योंकि महात्मा गांधी ये नहीं चाहते थे कि यहाँ पर हम वायलेंस का रास्ता इख्तियार करके जो है यहाँ पर ब्रिटिशर से लड़ाई लड़ें। तो गाइज यहाँ पर जलियांवाला बाग कांड में हंड्रेड ऑफ इनोसेंट्स लोगों की जान चली गई। अब इसकी वजह से क्या हुआ कि सारे के सारे इंडियंस लोगों में, इंडियन के माइंड्स में उस टाइम पे एजिटेशन शुरू हुआ, एक गुस्सा आया। तो उन्होंने क्या किया, उस गुस्से का इजहार यहाँ पर स्ट्राइक से किया, यानी हड़ताल से किया। पुलिस वगैरह से कई सारे क्लैशेस भी हुए थे, कई सारी गवर्नमेंट बिल्डिंग्स पे अटैक्स भी हुए थे उस टाइम पे। फिर उसके बाद ये तो बात हो गई गाइज यहाँ पे जलियांवाला बाग की। तो गाइज यही पूरे फैक्ट्स हैं जो आपको यहाँ पर लिखने हैं। अगर जलियांवाला बाग से कोई भी क्वेश्चन आता है सिर्फ इसी के अंदर से ही आ सकता है। अगर हम बात करें गाइज यहाँ पर जलियांवाला बाग के बाद 1919 के बाद यहाँ पर एक खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट हुआ था ऑल ओवर द वर्ल्ड. अब जो खिलाफत इशू था उसकी वजह से क्या हुआ कि यहाँ पर आप सबको पता है जो खिलाफत मूवमेंट था वो खास करके ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है मुस्लिम लीडरशिप को लेकर था, ठीक है। तो यहाँ पर महात्मा गांधी को इसमें एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी दिखी। क्या अपॉर्चुनिटी थी कि यहाँ पर हिंदूज और मुस्लिम्स के जो टारगेट था, चाहे वो खिलाफत मूवमेंट की बात करें या फिर यहाँ पर ओवरऑल इंडियन मूवमेंट की बात करें जो इंडिपेंडेंस की चल रही थी, उनका जो टारगेट था वो सिर्फ और सिर्फ ब्रिटिशर्स था। तो यहाँ पर उन्हें एक कॉमन प्लेटफॉर्म दिखा कि हम यहाँ पर एक कॉमन प्लेटफॉर्म बना सकते हैं जहाँ पर हम लोग इकट्ठा होंगे, जिससे हमारी ताकत भी बढ़ेगी और हम आसानी से ब्रिटिशर से लड़ भी सकेंगे। तो गाइज इसीलिए यहाँ पर एक खिलाफत कमेटी फॉर्म की गई मार्च 1919 में, ताकि यहाँ पर खलीफा को, जो यहाँ पर टर्की में उस टाइम ऑटोमन एम्पायर के खलीफा थे 1919 में, उसको डिफेंड किया जा सके। इस कमेटी में बहुत सारे फेमस लीडर्स भी थे, जैसे कि यहाँ पर फेमस ब्रदर्स थे मोहम्मद अली और शौकत अली। उन्होंने यहाँ पर यह चाहा कि महात्मा गांधी इस चीज को और आगे ले जाएं और एक यूनाइटेड मास एक्शन बने। तो गाइस हुआ क्या कि यहाँ पर कांग्रेस के कलकत्ता सेशन में, जो कि सितंबर 1920 में हुआ था, एक रेजोल्यूशन पास किया गया जहां पर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को ऑफिशियली स्टार्ट किया गया in support of Khilafat and also for Swaraj, यानी स्वराज और खिलाफत मूवमेंट को इकट्ठा यहां पर स्टार्ट किया गया और उसका नाम दिया गया ऑफिशियली नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। तो गाइज हुआ क्या कि यहाँ पर हमको बता, यहाँ पर आपको मैं बैकग्राउंड दे दूं कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जो यहाँ पर ऑटोमन टर्की थी उनको डिफीट कर दिया गया था और बहुत ही हार्श तरीके से यहाँ पर पीस ट्रीटी वगैरह साइन करवाई गई थी जबरदस्ती ऑटोमन एम्परर से। और हुआ क्या कि यहाँ पर ऑटोमन एम्परर को एक स्पिरिचुअल हेड माना जाता था पूरे इस्लामिक वर्ल्ड में, जिसको हम खलीफा भी कहते हैं। तो यहाँ पर इस खलीफत को, यानी खिलाफत को, इस खिलाफत को यहाँ पर सपोर्ट करने के लिए एक खिलाफत कमेटी बनी थी बॉम्बे में मार्च 1919 में। अब आपको मुझे लगता है कि समझ में आ गया होगा पूरा का पूरा बैकग्राउंड।
तो उसकी वजह से क्या हुआ कि यहाँ पर हिंदूज और मुस्लिम्स को यूनाइट करने के लिए गांधी जी ने डिसाइड किया कि भैया हम यहाँ पर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्टार्ट करेंगे in support of Khilafat as well as for Swaraj. तो कैलकाटा सेशन में सितंबर 1920 में इस चीज को यहाँ पर लॉन्च किया गया। तो गाइस ये तो बात हो गई यहाँ पर हमारी जलियांवाला बाग कांड के बाद खिलाफत मूवमेंट के बारे में। अब अगर हम आगे बात करें तो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जब लॉन्च कर दिया गया खिलाफत और स्वराज को मिला के जब लॉन्च किया गया तो उसके बाद क्या रिजल्ट सामने आया। तो गाइज यहाँ पर अगर हम बात करें तो एक फेमस बुक थी हिंद स्वराज नाइनटीन नाइनटीन जीरो नाइन में लिखी गई थी, महात्मा गांधी की बुक थी ये। तो महात्मा गांधी ने उसमें डिक्लेयर किया था कि जो ब्रिटिश रूल है it was established in India with the cooperation of Indians and had survived only because of this cooperation. Gandhi ji ने यहाँ पर एक बहुत इंटरेस्टिंग बात इसमें लिखी थी कि जो ब्रिटिशर्स हैं वो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इंडियन के कोऑपरेशन की वजह से ही रूल कर रहे हैं। जी हाँ, और इन्हीं की कोऑपरेशन की वजह से यानी इंडियन की कोऑपरेशन की वजह से ही आज वो सर्वाइव भी कर रहे हैं। तो पता ये चला कि अगर यहाँ पर इंडियंस ही अपना कोऑपरेशन यानी अपना जो साथ है, ठीक है, अपना जो कोऑपरेशन है वही रोक दें, तो उसके हिसाब से तो यहाँ पर ब्रिटिश रूल फिर कोलैप्स कर जाएगा। ठीक है, तो उसी लिए यहाँ पर क्या हुआ कि गांधी जी को ये लगता था कि अगर यहाँ पर सारे के सारे इंडियंस कलेक्टिवली इकट्ठा एक यूनाइटेड मास एक्शन के तौर पर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्टार्ट करें तो यहाँ पर जो ब्रिटिशर्स हैं उनके पास कोई भी चॉइस नहीं रहेगा सिवाय इंडिया से भागने का। तो गाइज यहाँ पर प्रपोजल रखा गया नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का, जिसमें क्या-क्या बात रखी गई। तो पहला प्रपोजल था वो ये था कि यहाँ पर जिन जिनको भी टाइटल दिया गया है ब्रिटिशर गवर्नमेंट के द्वारा, ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा, वो सब अपना टाइटल यहाँ पर गिव अप कर दें यानी वापस दे दें, सरेंडर कर दें। आप सबको पता है कि इसी बीच में रविन्द्रनाथ टैगोर को भी एक टाइटल मिला था जो कि उन्होंने वापस कर दिया था। फिर उसके बाद जो दूसरा प्रपोजल था नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का वो ये था गाइस कि यहाँ पर जो भी सिविल सर्विसेज में है इंडियन लोग, आर्मी में है, पुलिस में है, कोर्ट्स में है, लेजिस्लेटिव काउंसिल में है, स्कूल्स में काम करते हैं, वो सब यहाँ पर उसको बॉयकॉट करें। ठीक है, जो काम करते हैं वो भी, और यहाँ पर कई कई लोग काम करते थे उन लोगों ने भी छोड़ के यहाँ पर मूवमेंट में साथ जो है मूवमेंट को ज्वाइन किया। और यहाँ पे ये भी कहा गया कि जो भी सिविल सर्विसेज है, आर्मी है, पुलिस है, इन सबको बॉयकॉट किया जाए। और फिर उसके बाद जो तीसरा प्रपोजल था वो ये था गाइस कि यहाँ पर जो फॉरेन गुड्स हैं यानी जो बाहर से सामान है, खास करके जो ब्रिटेन का सामान है, उसको बॉयकॉट किया जाए। तो ये तीन प्रपोजल्स रखकर जो है शुरुआत की गई नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की। तो गाइस अगर हम बात करें इसके टाइम पीरियड की एग्जैक्टली, तो यहाँ पर ये जनवरी 1921 में नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट किया गया था, जिसमें बहुत सारे सोशल ग्रुप्स ने पार्टिसिपेट किया था। सबका जो है अपना अपना एस्पिरेशन था और सबने अपने अपने हिसाब से यहाँ पर जो है मूवमेंट की शुरुआत की, स्वराज के लिए कॉल किया। लेकिन यहाँ पर अलग-अलग लोगों का अलग-अलग टारगेट था, अलग-अलग एस्पिरेशन था। अब वो टारगेट क्या था ये भी आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। तो गाइस अगर हम बात करें यहाँ पर अवध रीजन की, जो अवध के लोगों को था उनका क्या एस्पिरेशन था, उनका क्या यहाँ पर एम्बिशन था इसको लेकर।
तो गाइज यहाँ पर आप सबको पता है कि अवध में पीजेंट मूवमेंट्स वगैरह जो है यहाँ पर लेड किया गया था बाबा रामचंद्र के द्वारा। अब वो जो है एक संन्यासी थे जो कि यहाँ पर पहले फीजी में काम करते थे एज एन इनडेप्टेड लेबरर, यानी लेबर के तौर पर काम करते थे। अब यहाँ पर जो पीजेंट्स थे अवध के, वो लोग काफी खिलाफ थे हाई रेंट्स के, जो हाई रेंट्स पे जमीन दी जाती है फिरंगियों के द्वारा, और बहुत सारे जो टैक्सेस वगैरह लगाए जाते थे बिना मतलब के, उनके खिलाफ थे, जो कि ताल्लुकदार एंड लैंडलॉर्ड्स के द्वारा लगाए जाते थे। तो अब यहाँ पर पीजेंट्स की डिमांड ये थी कि जो रेवेन्यू है इसको रिड्यूस किया जाए और जो बेगार सिस्टम है उसको अबॉलिश किया जाए, और उसी के साथ साथ जो ऑपरेसिव लैंडलॉर्ड यानी जो जमीन जमींदारों का, ब्रिटिशर्स का खास करके जो रवैया है उसको पूरी तरीके से बॉयकॉट किया जाए। तो ये सारी डिमांड थी अवध की। अब यहाँ पर ट्राइबल पीजेंट्स का क्या यहाँ पर एम्बिशन था, याद रखिएगा मेरी वो लाइन कि यहाँ पर अलग-अलग लोगों का अलग-अलग एम्बिशन था, अलग-अलग यहाँ पर उनकी एस्पिरेशंस थी। अगर हम बात करें गाइस यहाँ पर ट्राइबल पीजेंट्स की, तो ट्राइबल पीजेंट्स ने अपना अलग जो है इंटरप्रिटेशन दिया है महात्मा गांधी के स्वराज के आइडिया को। तो ट्राइबल की क्या दिक्कत थी, ट्राइबल्स लोगों का ये दिक्कत था कि यहाँ पर उनको जो है फॉरेस्ट वगैरह में जो चराने के लिए भेड़ियों, भेड़ को, बकरियों को, और यहाँ पर फ्रूट्स वगैरह कलेक्ट करने के लिए, फायरवुड वगैरह कलेक्ट करने के लिए बिल्कुल मना कर दिया गया था। अब जो यहाँ पर न्यू फॉरेस्ट रूल आए थे वो एक तरीके से उनके लाइवलीहुड के लिए बहुत बड़ा खतरा बन गया था, और गवर्नमेंट ने उन सबको यहाँ पर रोड पे ले आए थे, क्योंकि उनका जो ट्राइबल्स पीजेंट्स का जो पूरी की पूरी जिंदगी होती है वो सिर्फ और सिर्फ जंगल में ही बीतती है। तो यहाँ पर हुआ कि कई सारे रेबल शुरू हो गए, यानी कई सारे लोगों ने मूवमेंट खड़ा किया, आवाज उठाई अपनी ब्रिटिशर्स के खिलाफ ट्राइबल एरियाज में खास करके। हुआ क्या कि यहाँ पर ट्राइबल्स का एक अपना स्पेशल वॉर होती थी, जिसको गोरिल्ला वॉर भी कहा जाता है। गोरिल्ला वॉर में होता क्या है कि यहाँ पर छुप के जो है वार किया जाता है, जैसे किसी पहाड़ के पीछे या किसी पेड़ के पीछे, तो उसे गोरिल्ला वार कहते हैं। तो उस वॉरफेयर के यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर इन्होंने अपना जो प्रोटेस्ट था उसका इजहार किया था। और जो यहाँ पर नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट था जो जनवरी 1921 में स्टार्ट हुआ था, उसमें आप सबको पता है कई सारे सोशल ग्रुप ने पार्टिसिपेट किया था। अब यहाँ पर बात करें इसके अफेक्ट की कि इसका रिजल्ट क्या हुआ, तो गाइस यहाँ पर जो मूवमेंट था उसने ब्रिटिश की पूरी इकोनॉमी को बहुत बुरी तरीके से इफेक्ट किया था। अब यहाँ पर जो इंपोर्ट था फॉरेन क्लॉथ का वो बिल्कुल हाफ हो गया था, यानी कम हो गया था 1921 से 1922 के बीच में। जहां पर बताएं अगर आपकी इसकी वैल्यू तो 102 करोड़ से लेकर सत्तावन करोड़, यानी लगभग लगभग जो इसकी वैल्यू थी फॉरेन क्लोथ की इंपोर्ट की वो बिल्कुल हाफ हो गई थी। मर्चेंट्स और ट्रेडर्स जो थे उन लोगों ने यहाँ पर फॉरेन गुड्स के साथ बिजनेस करने से मना कर दिया कि भाई हम बाहर के सामान या बाहर का माल नहीं लेंगे। अब जैसे कि गाइज यहाँ पर बॉयकॉट मूवमेंट चल ही रहा था, स्प्रेड हो रहा था, लोगों ने क्या किया कि यहाँ पर जो इंपोर्टेड क्लॉथ थे उनको भी खरीदना, उनको भी खरीदना बंद कर दिया था। और यहाँ पर उन्होंने सिर्फ और सिर्फ इंडियंस के जो यहाँ पर प्रोडक्शन से बने हुए टेक्सटाइल्स हैं, जो हैंडलूम्स हैं, वो सब पहनना स्टार्ट कर दिया था और उसकी जो यहाँ पर प्रोडक्शन भी थी वो भी बढ़ना स्टार्ट हो गई थी। फिर उसके बाद गाइज यहाँ पर 1920 में जवाहरलाल नेहरू ने क्या किया कि सारे के सारे विलेजर्स को अप्रोच किया ताकि उनकी यहाँ पर ग्रीवेंसेस को, उनकी शिकायतों को सुना जा सके।
और उसी के हिसाब से यहाँ पर आगे जो प्लानिंग है इंडिपेंडेंस मूवमेंट की वो की जा सके कलेक्टिवली। तो अक्टूबर तक यहाँ पर क्या हुआ कि जो अवध किसान सभा थी वो यहाँ पर सेटअप की गई जवाहरलाल नेहरू के द्वारा और बाबा रामचंद्र के द्वारा। And then after that non cooperation movement जो है स्टार्ट किया गया अवध पीजन्स के साथ, और स्ट्रगल जो है धीरे धीरे ऐसे ही अलग अलग रीजन्स को जोड़ते हुए पॉपुलर होती गई। अब यहाँ पर 1921 में जब मूवमेंट जो है काफी ज्यादा फैल गया था तो जो यहाँ पर तलुकदार और मर्चेंट्स वगैरह के हाउस थे वो भी यहाँ पर अटैक होना स्टार्ट हो गए थे, बाजार वगैरह में लूट होना स्टार्ट हो गई थी, ग्रेन स्टोर्स वगैरह जो है यहाँ पर लोगों के वापस ले लिए जाते थे। और उसी के साथ साथ गांधी जी ने यह भी डिक्लेयर कर दिया कि कोई भी टैक्स यहाँ पर पे नहीं किया जाएगा और ना ही कोई भी लैंड जो है रीडिस्ट्रीब्यूट की जाएगी अमंग द पुअर्स। अब हुआ क्या कि यहाँ पर जो ट्राइबल पीजेंट्स थे उन्होंने गांधी जी के मैसेज को किसी और तरीके से ले लिया। और गाइस ये जो गोल्डन हिल्स जो आंध्र प्रदेश है वो यहाँ पर इसलिए मूवमेंट ये किया गया, इसलिए प्रोटेस्ट किया गया ताकि ये यहाँ पर ऑपरेसिव रूल्स हैं जो बैन लगाया गया है आंध्र प्रदेश के गोल्डन हिल्स के लोगों में, उसको यहाँ पर रोका जा सके, प्रोटेस्ट किया जा सके। फिर उसके बाद क्या हुआ कि दिसंबर 1929 में जवाहरलाल नेहरू के अंडर में एक लाहौर कांग्रेस को सेलेमनाइज किया गया, यानी लाहौर कांग्रेस का सेशन रखा गया, जहां पर पूर्ण स्वराज की डिमांड की गई, जिसको हम English में फुल डिपेंडेंस फॉर इंडिया भी कह सकते हैं। और इसको डिक्लेयर किया गया था 26 जनवरी 1930 को, जिसको हम यहाँ पर बाद में ऐसा माना गया कि जिसको हम यहाँ पर इंडिपेंडेंस डे के तौर पर सेलिब्रेट करेंगे आगे चल के। हालांकि आगे चल के 15 अगस्त जो है यहाँ पर हमारा डेफिनेटली 15 अगस्त 1947 जो है इंडिपेंडेंस डेट थी, लेकिन ये यहाँ पर 1930 में पहले डिसाइड किया गया था। अब हुआ क्या कि यहाँ पर लोगों ने जो है प्लेज लिया कि हम यहाँ पर कंप्लीट इंडिपेंडेंस के लिए स्ट्रगल करेंगे, लेकिन जो सेलिब्रेशन थी उस वक्त पूर्ण स्वराज की, उसने काफी कम अटेंशन हासिल की। तो गाइस देन उसके बाद एक हुआ क्या कि ब्रिटिशर्स के साइड से जब ये सारी की सारी चीजें चल रही थी, मूवमेंट्स वगैरह चल रहे थे, तो ब्रिटिशर्स वगैरह के भी नाक में दम एकदम हो गया था। तो उन्होंने क्या किया, एक कमीशन, कमीशन बैठाने की यहाँ पर उन्होंने शुरुआत कर दी। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक स्टेचुरी कमीशन बैठाई अंडर सर जॉन साइमन। अब यहाँ पर ये कमीशन इसलिए बनाई गई थी ताकि यहाँ पर जो कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम है इंडिया का उसमें कुछ बदलाव किया जा सके, ठीक है, और कुछ चेंजेस किया जा सके। अब यहाँ पर हुआ क्या कि सिंस ऑल द मेंबर्स जो कमीशन में थे वो सब ब्रिटिश थे, ब्रिटिशर्स थे, और कोई भी यहाँ पर इंडियन लीडर नहीं था, जिसकी वजह से सारे के सारे इंडियन लीडर्स ने इस साइमन कमीशन को फुली अपोज किया। हुआ क्या कि जब यहाँ पर साइमन कमीशन पहुंचा 1928 में इंडिया में, तो यहाँ पर उसको go back Simon commission, Simon commission go back, Simon go back, इस तरीके के नारे जो है लगाए गए। सारी की सारी पार्टीज ने इस प्रोटेस्ट को ज्वाइन किया। अक्टूबर 1929 में लॉर्ड इरविन ने जो है अनाउंस कर दिया एक वेग ऑफर कि भाई यहाँ पर एक डोमिनियन स्टेटस हम इंडिया को दे देंगे, लेकिन यहाँ पर उसकी टाइमिंग स्पेसिफाई नहीं होगी। उन्होंने उसी के साथ साथ इसके डर में यह भी ऑफर किया कि यहाँ पर हम जो है एक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस रखना चाहते हैं ताकि फ्यूचर में आने वाले कॉन्स्टिट्यूशन को हम अच्छे से डिस्कस भी कर सकें। तो ये तो बात हो गई गाइज यहाँ पर साइमन कमीशन की। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद यहाँ पर शुरुआत हुई सिविल डिसओबीडिएंट मूवमेंट की, लेकिन इसकी जो है एक इंटरेस्टिंग शुरुआत हुई। इसकी शुरुआत हुई सॉल्ट मार्च से, ठीक है गाइस। तो महात्मा गांधी का ये बिलीव था कि यहाँ पर जो सॉल्ट है वो एक पावरफुल सिंबल हो सकता है लोगों को यूनाइट करने का, सारे के सारे नेशन को, क्योंकि जाहिर सी बात है अब जो सॉल्ट है वो हर एक जो है खाने में भी इस्तेमाल होता है, मतलब फूड के हर एक आइटम में सॉल्ट इस्तेमाल होता है, नमक। तो इसीलिए क्या हुआ कि ज्यादातर जो लोग थे और यहाँ पर ब्रिटिशर्स भी थे वो शॉक हो गए थे। हुआ क्या कि यहाँ पर जब सॉल्ट टैक्स बढ़ाया गया था तो कई सारे लोगों ने इसकी अबॉलिशन की डिमांड करना शुरू कर दी, जो कि खास करके यहाँ पर गांधी जी ने इसकी शुरुआत की थी, जहां पर गांधी जी ने एक लेटर लिखा था वॉइस रॉय इरविन को इस, इस चीज को लेकर, सॉल्ट टैक्स को लेकर। देन उसके बाद जब यहाँ पर कोई भी रिस्पॉन्स नहीं हुआ या कोई भी चेंज इसमें नहीं किया गया तो उसके बाद यहाँ पर सॉल्ट मार्च या फिर डांडी मार्च जो है यहाँ पर स्टार्ट किया गया गांधी जी के द्वारा 12 मार्च 1930 को। उसके बाद यहाँ पर ऐसा बताया जाता है कि गांधी जी के साथ 78 वॉलंटियर्स जो थे, जो साथी थे, उनके साथ यहाँ पर डांडी मार्च के लिए उन्होंने शुरुआत की और 24 दिन तक ये चला था, जिसमें यहाँ पर 240 माइल्स का यहाँ पर सफर तय किया फ्रॉम साबरमती टू डांडी। ये चीज आपको जरूर याद रखनी है, ये फैक्ट्स आपके पूछे जा सकते हैं। और भी रास्ते में जैसे जैसे जो है कारवां बढ़ता गया, कहते नहीं है कि मैं चला था अकेले जाने में मंजिल, लोग आते गए कारवां बनता गया। तो इस तरीके से यहाँ पर हुआ कि, कि फाइनली लोग जो है रास्ते में जुड़ते जा रहे थे और 6 अप्रैल 1930 को गांधी जी ने सब लोगों के सामने जो सॉल्ट लॉ था उसको यहाँ पर वायलेट किया by taking a fist full of salt, यानी हाथ में मुट्ठी में लेके सॉल्ट को, जो सॉल्ट लॉ लाया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा ऑपरेसिव, उसको वायलेट किया। एंड then उसके बाद क्या हुआ कि उसी से यहाँ पर सॉल्ट मार्च से ही सिविल डिसोबीडियंस की शुरुआत हो गई। अब यहाँ पर उसी के साथ साथ क्या हुआ, गांधी जी के बाद थाउजेंड्स ऑफ लोगों ने यहाँ पर सॉल्ट लॉ को कंट्री के अलग अलग पार्ट्स में जो है यहाँ पर ब्रोक करना यानी तोड़ना स्टार्ट कर दिया। लोगों ने यहाँ पर गवर्नमेंट सॉल्ट फैक्ट्रीज के सामने यहाँ पर प्रोटेस्ट करना भी स्टार्ट किया था, फॉरेन क्लॉथ वगैरह बॉयकॉट करना भी स्टार्ट कर दिया। पीजेंट्स ने यहाँ पर जो रेवेन्यू वगैरह था उसको भी जो है पे करने से मना कर दिया। जितने भी विलेज ऑफिशियल्स थे उन सबने यहाँ पर रिजाइन कर दिया जो इंडियंस थे, और ट्राइबल लोगों ने जो है यहाँ पर फॉरेस्ट लॉज को वायलेट किया। अब यहाँ पर जो महात्मा गांधी ने इस फेमस सॉल्ट मार्च या डांडी मार्च की जो शुरुआत की थी अपने 78 फॉलोअर्स के साथ साबरमती से गुजरात के कोस्टल टाउन ऑफ डांडी तक, तो 6 अप्रैल को वो यहाँ पर डांडी पहुंचे थे और यहाँ पर उन्होंने ओपनली इसको वायलेट किया था। देन उसके बाद यहीं से जो है सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट की शुरुआत होती है। तो गाइज यहाँ पर इसी के साथ साथ कई सारे जो प्रोमिनेंट इंडस्ट्रियलिस्ट थे जैसे कि पुरुषोत्तम दास, ठाकुर दास, जी डी बिरला, इन सबने यहाँ पर कॉलोनियल कंट्रोल जो चल रहा था ब्रिटिशर्स का उसके खिलाफ यहाँ पर ओपनली अटैक किया उसको ओवर द इंडियन इकोनॉमी, और यहाँ पर इन्होंने सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट को फाइनेंशियली सपोर्ट भी किया था जब पहली बार इसको लॉन्च किया गया था। लेकिन गाइस जब इसको दोबारा रीस्टार्ट किया गया तब यहाँ पर उन लोगों ने जो है थोड़ा स्टेप बैक किया, यानी उसमें जो है रिलेक्टेंस दिखाई, क्योंकि जो पहले यहाँ पर इसकी शुरुआत की गई थी उसमें जो है फेलियर का फेस करना पड़ा था।
तो 1921 में गांधी जी ने यहाँ पर एक स्वराज फ्लैग को डिजाइन किया था, जो कि यहाँ पर ट्राई कलर में था। हालांकि ये जो आज का हमारा जो तिरंगा है उस तरीके से गाइस ये बिल्कुल भी नहीं था, बल्कि ये जो था ये थोड़ा अलग था, इसका डिजाइन पहले अलग था 1921 में। इसमें यहाँ पर रेड, ग्रीन और व्हाइट थे। हालांकि आज आप देखेंगे तो आज जो ऊपर वाला कलर रहता है सबसे वो ऑरेंज रहता है, देन उसके बाद व्हाइट, देन उसके बाद ग्रीन, लेकिन यहाँ पर रेड ग्रीन व्हाइट था। और इसमें एक जो है एक शाइनिंग व्हील थी सेंटर में, इस तरीके से, इस तरीके से आप कह सकते हैं शाइनिंग व्हील, ठीक है। हालांकि इसका कलर जो था वो थोड़ा डिफरेंट था और डिजाइन भी इसकी अलग थी आज के तिरंगे के हिसाब से, जिसमें एक शाइनिंग व्हील थी सेंटर में, जो कि यहाँ पर गांधी के जो गांधी का जो आइडियल है सेल्फ हेल्प का, उसको यहाँ पर दर्शाता था। अब इस फ्लैग को साथ में लेते हुए और अपने साथ में लोगों को भी लेते हुए जो है मार्च पे निकल गए और एक सिंबल ये बन गया था डिफायंस का कि यहाँ पर हम जो है ब्रिटिशर्स के खिलाफ मार्च करते हुए जा रहे हैं, जैसे कि आप यहाँ पर पिक्चर में भी देख सकते हैं। तो गाइस अब यहाँ पर जब सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट भी स्टार्ट किया गया, कई सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर ब्रिटिशर्स के सामने, फिरंगियों के सामने आ गई। जो रिस्पॉन्स था ब्रिटिश रूलर्स का हुआ ये कि यहाँ पर इन्होंने जो है कांग्रेस लीडर्स वगैरह को अरेस्ट करना स्टार्ट कर दिया। इनके पास कुछ रहता तो है नहीं सिवाय अरेस्ट करने के। इसकी वजह से क्या हुआ गाइस कि यहाँ पर कई सारे प्लेसेस में वायलेंट क्लैशेस वगैरह होने लगे। महात्मा गांधी को भी यहाँ तक कि एक महीने बाद लगभग अरेस्ट कर लिया था। लोगों ने क्या किया कि यहाँ पर जो ब्रिटिश रूल के सिंबल्स थे उन सब पे अटैक करना स्टार्ट कर दिया। पुलिस पोस्ट पे अटैक्स हुए थे, म्युनिसिपल बिल्डिंग्स पे, लॉ कोर्ट्स पे, रेलवे स्टेशन पे, हर जगह जो है वायलेंस होने लगा था। गवर्नमेंट ने भी जो है अपना ब्रुटैलिटी दिखाई और लोगों को रिप्रेस किया। यहाँ तक कि वुमेन चिल्ड्रंस को भी यहाँ पर मारा गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा, और ऐसा बताया जाता है कि लगभग एक लाख लोगों को अरेस्ट किया गया था इस इंसिडेंट्स में। तो यहाँ पर जो बात की गई थी ब्रिटिशर्स के द्वारा कि हम जो है राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस करवाएंगे, बातचीत करेंगे, तो जब यहाँ पर गाइस वायलेंट हो गई चीजें तो महात्मा गांधी ने क्या किया कि मूवमेंट को कॉल ऑफ कर दिया कि मूवमेंट को रोक दो। उसके बाद उन्होंने क्या किया कि यहाँ पर इरविन के साथ एक पैक्ट साइन किया फिफ्थ मार्च 1931 को, जिसको गांधी इरविन पैक्ट भी कहा जाता है। ये आपको जरूर याद रखना है, ठीक है गाइस, गांधी इरविन पैक्ट। अब हुआ क्या कि इस पैक्ट के अनुसार गांधी ने एग्री किया कि ठीक है, हम राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में लंदन में जो होने वाली है उसमें पार्टिसिपेट करेंगे, लेकिन उसके बदले में जितने भी पॉलिटिकल प्रिजनर्स को आपने अरेस्ट किया है सबसे पहले आपको उन सबको रिलीज करना पड़ेगा। और देन उसके बाद क्या हुआ कि जो फर्स्ट जो कॉन्फ्रेंस हुई थी तो उसमें यहाँ पर गांधी जी गए थे दिसंबर 1931 में। हुआ क्या कि यहाँ पर जब नेगोशिएशन की बारी आई तो उन्होंने क्या किया, वही वाली हाल कर दी जो है गिरगिट वाली। हुआ क्या कि यहाँ पर नेगोशिएशन ब्रोक डाउन हो गई और गांधी जी को डिसअपॉइंटमेंट के साथ वापस आना पड़ा। और जब गांधी जी यहाँ पर रिटर्न आए तो उन्होंने देखा कि ज्यादातर लीडर्स को जो है यहाँ पर दोबारा जेल में डाल दिया गया और कांग्रेस को इलीगल घोषित कर दिया गया ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा। और इसी के साथ साथ ब्रिटिशर्स ने क्या किया कि यहाँ पर बहुत सारे मेजर्स लिए कि भाई अब जो है इनकी मीटिंग्स नहीं होने देना है, अब इनका कोई भी डेमोन्स्ट्रेशन नहीं होने देना है, कोई भी बॉयकॉट वगैरह नहीं चलेगा। फिर उसके बाद क्या हुआ कि गांधी जी ने दोबारा सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट को स्टार्ट किया और बाय 1934 जो मूवमेंट था उसने अपना मोमेंटम लॉस कर दिया था। अब अगर हम बात करें गाइज यहाँ पर कि सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट में किन किन लोगों का यहाँ पर पार्टिसिपेशन रहा है, तो सबसे ज्यादा जो पार्टिसिपेशन रहा है गाइज वो रहा है यहाँ पर फार्मर्स का। जी हाँ गाइज, फॉर द फार्मर्स जो स्वराज की फाइट थी वो सबसे बड़ा स्ट्रगल था अगेंस्ट हाई रेवेन्यू जो कि चार्ज किया जाता था। जब यहाँ पर गाइस मूवमेंट के बावजूद कोई भी रेवेन्यू में रिवाइज नहीं किया गया, यानी कोई भी रेवेन्यू कम नहीं किया गया, तो यहाँ पर काफी ज्यादा जो फार्मर्स थे वो डिसअपॉइंटेड हुए। और हुआ कि बाद में उन्होंने मूवमेंट्स में इन फ्यूचर रीलॉन्च किया गया इस मूवमेंट को 1932 में, इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट करने से बाद में मना भी कर दिया। और जो स्मॉल टेनेंट्स थे वो जो यहाँ पर वो सिर्फ यही चाहते थे कि जो उनका यहाँ पर अनपेड रेंट है वो यहाँ पर माफ कर दिया जाए। हालांकि उन्होंने बीच-बीच में रेडिकल मूवमेंट्स वगैरह ज्वाइन किए थे जो कि बाद में सोशलिस्ट और कम्युनिस्ट के द्वारा लेड किया गया था। और इसी के साथ साथ जो कांग्रेस था वो यहाँ पर अपना जो रिच लैंडलॉर्ड्स के साथ भी जो यहाँ पर उनको भी एलिनिएट नहीं करना चाहता था, जिसकी वजह से जो रिलेशनशिप था पुअर पीजेंट्स और कांग्रेस में वो धीरे-धीरे अनसर्टेन हो गया था। अब यहाँ पर अगर हम बात करें दूसरे ग्रुप की, बिजनेसमैन की, तो बिजनेसमैन का क्या पार्टिसिपेशन रहा, तो इंडियन मर्चेंट्स और इंडस्ट्रीज जो थे वो यहाँ पर अपना बिजनेस जो है during the first world war grow कर सकते थे। लेकिन गाइज यहाँ पर उसके बाद वो जो है कॉलोनियल पॉलिसीज के काफी ज्यादा खिलाफ थे, जो कि उनकी बिजनेस एक्टिविटी को काफी ज्यादा रिस्ट्रिक्ट करती थी। तो गाइज उन लोगों को यहाँ पर अपने इंपोर्ट्स को लेकर प्रोटेक्शन चाहिए थी और जो भी यहाँ पर फॉरेन एक्सचेंज रेशियो इन सबको यहाँ पर वो चाहते थे कि इसके लिए प्रोटेक्शन हमें मिले ताकि कोई भी हमें घाटा ना हो। अब हुआ कि, कि यहाँ पर जो इंडियन इंडस्ट्रियल कॉमर्शियल और कांग्रेस थी जो कि फॉर्म किया गया 1920 में, और इसी के साथ साथ federation of the Indian chamber of commerce and industries को भी फॉर्म किया गया 1927 में, खास करके बिजनेसमैन के लिए। अभी इससे क्या हुआ कि ये सारे के सारे जो है फॉर्म किए गए ताकि यहाँ पर जो अटेम्प्ट है कॉमन बिजनेस इंटरेस्ट का वो यहाँ पर लाया जा सके एक कॉमन प्लेटफॉर्म में। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर हम कहें अगर सीधी सादी बात में कि जो for the businessman Swaraj mean an end to oppressive colonial policies. अब वो यहाँ पर एक ऐसा एनवायरनमेंट चाहते थे जो कि उनको अलाउ कर सके कि भाई उनका भी बिजनेस यहाँ पर फ्लरिश करे। और यहाँ पर इसी के साथ साथ जो मिलिटेंट एक्टिविटीज वगैरह चल रही थी, जो यहाँ पर सोशलिज्म का एक इन्फ्लुएंस चल रहा था, younger member of the Congress, वो भी यहाँ पे उन्हें काफी ज्यादा एप्रीहेंसिव लग रहा था। तो गाइस इसमें दोनों साइड हैं, इसमें नेगेटिव साइड भी है, पॉजिटिव साइड भी है बिजनेसमैन की कैटेगरी में। अब अगर हम बात करें गाइस यहाँ पर इंडस्ट्रियल वर्कर्स की, तो उन्होंने कैसे पार्टिसिपेट किया था, तो इंडस्ट्रियल वर्कर जो थे उन्होंने यहाँ पर अपना एक ल्यूकवार्म रिस्पॉन्स दिया सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट्स के लिए। सिंस जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे वो काफी क्लोज थे कांग्रेस के, और वर्कर्स ने जो है यहाँ पर इस मूवमेंट से थोड़ा डिस्टेंस बनाया। लेकिन कुछ वर्कर जो है यहाँ पर उन्होंने सेलेक्टिवली पार्टिसिपेट भी किया था इस मूवमेंट में, क्योंकि कांग्रेस यहाँ पर चाहती नहीं थी पूरी तरीके से इंडस्ट्रीज को एलिनिएट करना, एंड हेंस यहाँ पे जो वर्कर की डिमांड है वो यहाँ पर पूरी नहीं हो पाई थी। अगर हम बात करें गाइस यहाँ पर वुमेन्स पार्टिसिपेशन की, तो सिविल डिसोबीडिएंट में वुमेन्स ने जो है यहाँ पर वुमेन्स ने भी पार्टिसिपेट किया था लार्ज नंबर्स में। हाउएवर जो ज़्यादातर यहाँ पर वुमेन्स थी वो हाई कास्ट फैमिलीज से थी, अर्बन एरियाज से, और यहाँ पर रिच पीजेंट्स हाउस होल्ड से रूरल एरियाज में।
अब जो है but for a long time यहाँ पर जो कांग्रेस था वो काफ़ी रिलेक्टेंट था कि कोई भी पोजीशन ऑफ अथॉरिटी दी जाए वुमेन को विद इन द ऑर्गेनाइजेशन. तो गाइज ये थी सारी की सारी चीज़ें जहाँ पर मैंने आपको बताया किस तरीके से मूवमेंट्स में पार्टिसिपेशन किया गया। आपने खुद देखा भी कि किस किस तरीके से अलग-अलग लोगों की अलग-अलग एस्पिरेशन थी। लोग अपने अपने एस्पिरेशन के हिसाब से यहाँ पर इंडिपेंडेंस के साथ, ठीक है, उनकी एस्पिरेशन के साथ, क्योंकि इंडिपेंडेंस मिल रही थी, आज़ादी की लड़ाई मिल रही थी, दैट्स वाई यहाँ पर अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग तरीके से यहाँ पर पार्टिसिपेट किया था इंडिपेंडेंस के मूवमेंट में, जो कि एक अच्छी बात आज भी मानी जाती है। और गाइस यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि यहाँ पर यूनाइटेड मास एक्शन जब जब भी हुआ, यानी जब भी खिलाफत मूवमेंट और उसी के साथ साथ जब यहाँ पर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को साथ लेकर चले, या जब भी यूनाइटेड मास एक्शन हुआ तो कोई ना कोई बड़ी हलचल जरूर हुई ब्रिटिशर्स गवर्नमेंट्स में या ब्रिटेन में, और उसका रिजल्ट भी, उसका इम्पैक्ट भी हमें देखने को मिला। तो गाइस इसी की बात हम कर रहे थे कि यहाँ पर जब भी नेशनलिस्ट मूवमेंट होता है, जो कि मैंने आपको जहां से हमने शुरू किया था वहीं पे हम खत्म कर रहे हैं, कि जब भी यहाँ पर नेशनलिस्ट मूवमेंट होता है तो होता क्या है कि यहाँ पर जो अलग-अलग लोग होते हैं, चाहे वो डिफरेंट रीजन से हो, चाहे वो डिफरेंट कम्युनिटीज से हो, उनको क्या होता है कि एक sense of collective belongingness feel होने लगता है, यानी लोगों के एक साथ यूनिटी फील होने लगती है। और उसी की वजह से क्या होता है कि एक नेशन की आइडेंटिटी फॉर्म हो जाती है in figure of an image, और इसी को हम कहते हैं नेशनलिज्म। ठीक है, मैं दोबारा गाइस रिपीट कर रहा हूं यहाँ पर कि जो नेशनलिस्ट मूवमेंट जब यहाँ पर होता है, जब अलग-अलग रिलीजन के लोग, अलग-अलग रीजन के लोग, कम्युनिटीज के लोग एक साथ इकट्ठा होते हैं एक ही डिजायर के साथ, एक ही यहाँ पर सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंगनेस के साथ, और जब उनकी एक आइडेंटिटी बनती है उसी को कहते हैं हम नेशन। और यहाँ पर कई सारे जो है पेंटर्स ने अलग-अलग तरीके से इसको शो भी किया, इसको सिंबलाइज करने की कोशिश की गई। और यहाँ पर एक इमेज थी जो है भारत माता की सबसे पहले इमेज जो है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने 1870 में यहाँ पर गाइस बनाई थी, जहाँ पर उन्होंने लिखा था इसके ऊपर वंदे मातरम फॉर our motherland. कई सारे इसी के साथ साथ इंडियन फोक सॉन्ग्स वगैरह, फोक टेल्स वगैरह यानी कविताएं वगैरह यहाँ पर लोगों के द्वारा गाए गई थी, जो कि यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट रोल अदा किया है जिसने in the making the idea of nationalism. Bengal में आप सबको पता है रविन्द्रनाथ टैगोर और मद्रास में नटेसा शास्त्री, इन, इन लोगों ने यहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे फेमस फोक टेक्स और सॉन्ग्स वगैरह लिखे थे, जिसकी वजह से गाइज यहाँ पर जो फोक रिवाइवल है, खास करके जो नेशनल मूवमेंट है, उसको एक जान मिली थी। अब स्वदेशी मूवमेंट के टाइम पे भी एक tri colour red green yellow flag यहाँ पर डिजाइन किया गया था बंगाल में, और इसमें यहाँ पर एट लोटस यानी आठ कमल भी थे, जो कि यहाँ पर जो आठ प्रोविंसेस हैं उस टाइम की उसको मेंशन करते थे। इसी के साथ साथ यहाँ पर एक खास बात यह है इंटरेस्टिंग कि इसमें एक क्रिसेंट मून भी था, जो कि यहाँ पर हिंदूज और मुस्लिम दोनों को रिप्रेजेंट कर रहा था। इसी के साथ साथ गाइस यहाँ पर हिस्ट्री को री इंटरप्रिटेट करना स्टार्ट कर दिया, ताकि यहाँ पर जो लोगों की एक फीलिंग है नेशनलिज्म की उसको जगाया जा सके। और इसी के साथ साथ गाइस यहाँ पे ज़्यादातर जो नेशनलिस्ट राइटर्स थे उन्होंने यहाँ पर रीडर्स को अर्ज किया कि आप लोग देखिए कि हमारे जो पास्ट है वो कितना ग्लोरियस है, हमारा जो स्ट्रगल रहा है, हमारी कितनी बड़ी-बड़ी अचीवमेंट्स रही हैं जो कि हमने अचीव की है। जिससे क्या हुआ कि एक यहाँ पर एक तरीके से एंथुजियाज्म लोगों में बढ़ा इंडिपेंडेंस मूवमेंट्स में पार्टिसिपेट करने के लिए। और इसी के साथ साथ एक मोटिवेशन मिला यहाँ पर कि जो मिसरेबल कंडीशन है लोगों की अंडर ब्रिटिश रूल, उसके खिलाफ यहाँ पर लड़ाई लड़ने के लिए। तो गाइज यही था हमारा पूरा का पूरा nationalism in india का टॉपिक। अब यहाँ पर मैंने इसको टॉपिक वाइज कवर किया है, जिसकी वजह से हो सकता है आपको ये लगा हो कि यहाँ पर ये सीक्वेंस नहीं बन पाया, क्योंकि गाइज मैंने यहाँ पर टॉपिक वाइज कवर किया है, जो भी आपका टर्म सेकंड के अनुसार जो लेटेस्ट सिलेबस है उसके हिसाब से यहाँ पर हमने कवर किया है, और आगे चल के भी आपको ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम वगैरह में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल साबित होने वाला है। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ गाइज ये है, कहीं मत जाइएगा, वो ये है कि यहाँ पर कुछ कई सारी इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो कि यहाँ पर मैंने नोट्स में भी मेंशन किया है, स्लाइड्स में भी मेंशन किया है और अपने लेक्चर में भी बोला है। वो सारी की सारी जो टर्म्स हैं मुझे उम्मीद है आपको यहाँ पर दिख रही होगी। अगर नहीं दिख रही है तो क्वालिटी आप ज़रूर बढ़ा लीजिए, बढ़ा लीजिए। और मुझे ऐसा लग रहा है कि हो सकता है कि यहाँ पर आपको इस साइड थोड़ा ना दिखे, जो जो यहाँ पर ये वाली साइड है, क्योंकि यहाँ पर मैं ही मौजूद हूँ। ठीक है गाइस, तो ये सारे के सारी टर्म्स हैं जो कि आप सबसे वन मार्कर में या डेफिनेशन में पूछी जा सकती हैं। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ टाइमलाइन की, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि टाइमलाइन नहीं दिया तो देखिए गाइस हमने यहाँ पर आपको फुली टाइमलाइन प्रोवाइड कर रखा है, पूरी की पूरी डेट्स के हिसाब से कि यहाँ पर कैसे 1885 में पहली यहाँ पर मीटिंग करी गई बॉम्बे में, किस तरीके से 1905 में जो है पार्टीशन हुआ था बंगाल का जो कि एग्जिस्टेंस में आया, 1906 में फॉर्मेशन हुआ मुस्लिम लीग का, 1913 से 1918 में यहाँ पर वॉर प्राइसेस जो है, वॉर प्राइस, वॉर की वजह से जो प्राइस वगैरह थे वो डबल हो गए थे। उन-, 1914 से 1918 में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ। 1917 में महात्मा गांधी ने ऑर्गेनाइज किया सत्याग्रह मूवमेंट खेड़ा डिस्ट्रिक्ट में। 1918 में महात्मा गांधी ने ऑर्गेनाइज किया सत्याग्रह मूवमेंट अहमदाबाद में। 1919 में रॉलेट एक्ट पास हुआ 10 अप्रैल को। यहाँ पर जो पुलिस थी अमृतसर ने, अमृतसर में उसने एक पीसफुल प्रोसेशन के ऊपर यहाँ पर फायर किया अंधाधुन और मार्शियल लॉ को इम्पोज किया गया। मार्च 1919 में खिलाफत कमेटी फाउंड की गई बॉम्बे में। 13 अप्रैल 1919 में जलियांवाला बाग कांड हुआ। सितंबर 1920 में कांग्रेस का सेशन हुआ कैलकाटा में, जहां पर उन्होंने डिसाइड किया कि हम यहां पर नेशनल मूवमेंट एक स्टार्ट करेंगे, जिसका नाम रखा गया non cooperation movement in support of Khilafat as well as for Swaraj. 1920 में महात्मा गांधी ने यहाँ पर कांग्रेस को लीड किया, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को लॉन्च किया। दिसंबर 1920 में वही बात मैंने आपको बताया, नागपुर में एक कॉम्प्रोमाइज किया गया, जहाँ पर नॉन कॉपरेशन प्रोग्राम को अडॉप्ट किया गया नागपुर में भी। 1921 में फेमाइंस एपिडेमिक वगैरह आ गई। 1920 में ये जो है यहाँ पर आप इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं। 1920 में यहाँ पर पीजेंट मूवमेंट जो है अवध में काफ़ी फैल गया, जिसकी वजह से कांग्रेस लीडर काफ़ी हैप्पी नहीं थे because of some political conditions. 1921 में क्या हुआ कि मिलिटेंट गोरिल्ला मूवमेंट स्टार्ट हुआ आंध्र प्रदेश के गुडन हिल्स में बाय एलूरी सीतारमन राजू। ये आपको जरूर याद रखना है इनका नाम, ठीक है। फिर उसके बाद गाइस यहाँ पर 1921 से 1922 में, 1922 तक जो इंपोर्ट था फॉरेन क्लोथ का वो हाफ हो गया था। जून नाइनटीन ट्वेंटी, जून 1920 में जवाहरलाल नेहरू यहाँ पर विलेज टू विलेज जा रहे थे लोगों की ग्रीवेंसेस सुनने के लिए। इस तरीके से यहाँ पर बहुत सारे हमने टाइमलाइन के हिसाब से सारी की सारी चीज़ें कवर कर रखी हैं, जिसके आप स्क्रीनशॉट आसानी से ले सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको यहाँ पर साफ नजर आ रहा होगा, क्वालिटी आप बढ़ा लीजिए।
तो गाइस आई होप कि आपको पूरा का पूरा जो चैप्टर है वो समझ में आ गया होगा बहुत ही आसानी से। टॉपिक वाइज मैंने इसको कवर किया है। उसी के साथ साथ गाइस यहाँ पर इंपॉर्टेंट टर्म्स और इंपॉर्टेंट जो डेट्स हैं वो भी यहाँ पर हमने कवर की हैं। अगर आपको अभी भी कोई भी डाउट या शंका रह गई हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा, हम आपको रिप्लाई जरूर देंगे। इसी के साथ साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा, क्योंकि आने वाले समय में हम ऐसे ही बहुत सारे वीडियो लेक्चर्स लाने वाले हैं। तब तक के लिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेटेस्ट वीडियो में। सिया, जय हिंद, जय भारत।